दोस्तों, चैप्टर की शुरुआत में ही हम देखते हैं कि रिगर्ड और उसके कुछ साथी हिनाटा सहित लेडी लुमिनस और रुबेरियस से आए बाकियों का स्वागत करते हैं। और अब जबकि उन सबके लिए भोजन बनकर रेडी हो गया है तो उनकी सुविधाओं का ध्यान रखते हुए रिमरू उनसे उनकी पसंद नापसंद पूछता है। अब क्योंकि दोस्तों टेम्पेस्ट और रुबेरियस के बीच के रिलेशन को सुधारने का शायद ये सबसे पहला मौका है तो रिमरू और बाकी के लोग अपनी तरफ से एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि रिमरू वहाँ मौजूद रुबेरियस के सभी लोगों को दिखा सके कि ये मॉन्स्टर नेशन किसी भी तरह से इंसानों के लिए खतरा नहीं है। मगर दोस्तों इस बीच हिनाटा और रिमरू के कुछ ऐसे मोमेंट्स भी थे जहाँ पर हिनाटा को रिमरू के कैरेक्टर पर शक होने लगता है, मगर उसका स्टोरी में कोई सिग्निफिकेंस नहीं है तो हम उसे स्किप करेंगे। मगर दोस्तों रिमरू की बनाई गई फैसिलिटीज और सर्विसेज को देखकर हिनाटा जरा सी परेशान हो गई। वेल, वो तो तब भी परेशान हो गई थी जब उसने रोड्स और रामेन शॉप देखी, क्योंकि जाहिर है इतना कुछ बनाने में या ये पूरा स्ट्रक्चर खड़ा करने में रिमरू का बहुत सारा वक्त और पता नहीं कितने सारे पैसे खर्च हो गए होंगे, खास करके ऐसी दुनिया में जहाँ मॉडर्न मशीनरीज का अभाव है। हिनाटा को लगता है कि रिमरू अब क्योंकि एक डीमन लॉर्ड है तो उसके लिए लेबर की कमी नहीं होगी। बेसिकली दोस्तों यहाँ मुझे ऐसा लग रहा है कि हिनाटा कहीं ना कहीं थोड़ी जेलस हो रही है, क्योंकि जब से वो इस दुनिया में आई है तब से लेकर अब तक उसकी बस यही कोशिश रही है कि वो बस किसी तरह अपने यानी रुबेरियस के लोगों की ज़िंदगी को बेहतर बना सके। तो मुझे लगता है कि इस तरह की ख्यालों का आना स्वाभाविक है। और दोस्तों इस बीच एक पेज है जिसे मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश भी नहीं करना चाहता, आप लोग चाहें तो पॉज करके पढ़ सकते हैं। दोस्तों काफ़ी जल्दी जल्दी में रिमरू ने भोजन करने के लिए ये बड़ा सा हॉल बनवाया है जहाँ ढेर सारे लोग एक साथ बैठकर खाना खा सकते हैं। दोस्तों हम यहाँ ठीक से देख तो नहीं सकते, बट ये जगह इतनी बड़ी है कि इमरजेंसी के दौरान भी इवैक्यूएशन के लिए इस जगह का इस्तेमाल किया जा सकता है। और दोस्तों दावत शुरू हो उससे पहले हिनाटा रिमरू से माफ़ी मांगती है। हिनाटा कहती है कि मेरी वजह से तुम्हें बहुत सारी परेशानियां झेलनी पड़ी, हालांकि ऐसा नहीं है कि मुझे तुम्हारी हॉस्पिटैलिटी की कदर नहीं है, मगर मैं इन चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं कर सकती। और मैंने जो कुछ भी किया उसमें ना तो लेडी लुमिनस की गलती थी और ना ही मेरे सबॉर्डिनेट्स की। मैंने जो कुछ भी किया, फिर चाहे इस बार हो या फिर इससे पिछली बार, वो मेरा अपना निर्णय था जिसके लिए वो पश्चाताप करने के लिए भी तैयार है। बट हिनाटा अपनी बात को आगे बढ़ाती उससे पहले रिमरू उसकी बात को काट कर उसे रोक देता है। रिमरू कहता है कि अगर तुम्हें सचमुच में अपने किए पर पछतावा हो रहा है तो एक काम करो, तुम मॉन्स्टर्स को जिस तरह की स्टीरियोटिपिकल नज़रों से देखती हो उन्हें वैसे देखना बंद करो। दोस्तों अगर सरल भाषा में कहूँ तो रिमरू यहाँ ये चाहता है कि आगे से रुबेरियस के लोग मॉन्स्टर्स को अपना जन्मजात दुश्मन समझना बंद करें। बट रिमरू भी जानता है कि ये इतना आसान नहीं होगा, खास करके इंसानों के लिए। हालांकि ऐसे इंसान भी हैं जो मॉन्स्टर्स को अपना दुश्मन समझते हैं और उन्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश भी करते रहते हैं। और ये बात तो हम जानते हैं कि इंसान किसी भी वजह से किसी भी तरीके से अपना स्वभाव नहीं बदल सकता, जिसमें हिनाटा भी अपनी हामी भरती है। मगर वो रिमरू को भरोसा दिलाती है कि आगे से वो कोशिश करेंगे कि वो मॉन्स्टर्स को सिंपली मॉन्स्टर होने की सज़ा नहीं देंगे। ये सारी बातें सुनकर लेडी लुमिनस माहौल को हल्का करने की कोशिश करती है।
मगर दोस्तों, फिर थोड़ी ही देर के बाद वहाँ लेनर्ड आकर शियोन से माफ़ी माँगता है। वो शियोन से माफ़ी मांगते हुए कहता है कि वो सेवन लुमिनारिस की बातों में ऐसा आ गया था कि अनजाने में ही उसने टेम्पस पर हमला कर दिया। लेनर्ड अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहता है कि अब तुम्हारी वजह से मेरी आँखें खुल चुकी हैं और मैं इसके लिए तुमसे तहे दिल से माफ़ी माँगता हूँ और तुम्हारा शुक्रिया अदा भी करता हूँ। जवाब में शियोन कहती है, उसने ये सब सिर्फ़ रिमरू के कहने पर किया। दोस्तों, शियोन की इस बात को रिमरू सुन लेता है और वो शायद महसूस कर लेता है कि इंसानों को लेकर शियोन के अपने अलग ही विचार हैं और हम भी शियोन को दोष नहीं दे सकते, क्योंकि हम जानते हैं कि फालमुद ने शियोन और बाकियों का क्या असर किया था। बट रिमरू शियोन को समझाने की कोशिश करता है कि सारे इंसान एक जैसे नहीं होते, इंसान वो प्रजाति है जो अपनी गलतियों से ही सीखते हैं। बट दोस्तों, मेरा मानना है कि इंसान अपनी गलतियाँ सिर्फ़ तभी सुधार सकते हैं जब वो अपनी गलतियों को माने। बट अगर हमें, यानी इंसानों को पता ही नहीं लगेगा कि गलती कहाँ हुई है तो हम जाने अनजाने ही उसी गलती को बार बार दोहराने लगेंगे। हालाँकि इसमें हमारे अपने ईगो का भी बहुत बड़ा रोल होता है। मगर दोस्तों, ऐसा लग रहा है कि माफियों का लेन देन अब तक खत्म नहीं हुआ है, क्योंकि लेनर्ड को देखकर हिनाटा सहित बाकी वहाँ मौजूद सभी नाइट्स अपना सर झुकाकर वहाँ लोगों से माफ़ी माँगता है। इस वादे के साथ कि आगे फिर कभी भी वो लोग रिमरू या टेम्पस के लोगों को नफरत की भावना से नहीं देखेंगे और मॉन्स्टर्स को रिप्रेजेंट करते हुए रेगड़ उन्हें उनका सर ऊपर उठाने के लिए कहता है। वो भी इनकी भावनाओं को समझ सकता है, क्योंकि भूतकाल में भी मॉन्स्टर्स ने इंसानों को हमेशा ही उनका दुश्मन समझा है, इसलिए वो भी इन सारी चीज़ों को पीछे छोड़कर उनसे अपने रिश्ते सुधारने की बात रखता है, क्योंकि उसका मानना है कि ऐसे ओपनली अपने ख्यालों का इजहार करने का मौका बार बार नहीं मिलेगा। जिसके बाद अब आखिरकार ये सब खत्म होता है और पार्टी शुरू होती है। लेडी लुमिनस अल्कोहल की तारीफ़ करती है, नाइट्स वहाँ खाने की तारीफ़ करते हैं और लोग खूब एंजॉय करते हैं। बट दोस्तों, दूसरे दिन जब रिमरू और लुइस वहाँ चिल मार रहे थे, तब लुइस उन्हें रॉय वैलेंटाइन के बारे में बताता है और ये भी कि हिनाटा के मुताबिक जिसने रॉय को मारा वो जोकर का मास्क पहना हुआ कोई बंदा था। ये बात सुनकर रिमरू भी हैरान हो गया, क्योंकि हम जानते हैं कि चाहे कुछ भी हो, रॉय ऐरा गैरा कोई मामूली वैम्पायर नहीं था। बट जब रिमरू को पता चला कि उसे मारने वाला कोई जोकर टाइप मास्क पहना हुआ बंदा था, तो तब रिमरू सारी कड़ियाँ जोड़ना शुरू करता है और क्लोड इन्वेजन से लेकर क्लेमन की मौत तक उसे सब याद आ जाता है। और रिमरू को यह भी लगता है कि इन सब के पीछे जो भी था उसी ने जानबूझकर हिनाटा को उसके पीछे दौड़ाए रखा। हालाँकि पक्के तौर पर वो भी कुछ नहीं कह सकता। फिर दोस्तों, अगले चैप्टर में हम देखते हैं कि रुबेरियस और टेम्पस के लोग कॉन्फ्रेंस हॉल में एक साथ बैठे हुए हैं, ताकि हाल ही में जो कुछ भी हुआ उसे देखकर आगे की नीतियां तय कर सकें। जो कुछ भी अब तक हुआ है उनकी समरीज बनाकर एक एक कर उनकी कॉपीज सब में बांट दी गई हैं, जिससे हमें पता लगता है कि क्यों फालमुद ने पहली बार जब हमला किया तब होली एम्पायर ने सिचुएशन को समझे बगैर ही फालमुद का साथ देते हुए टेम्पस पर हमला कर दिया था। होली एम्पायर ने फालमुद का साथ इसलिए दिया था क्योंकि जूरा टेम्पस मॉन्स्टर्स का देश है और मॉन्स्टर्स को लेकर उनकी क्या सोच रही है ये तो हम सब जानते हैं। बट दोस्तों, पेपर्स को देखकर रिमरू हिनाटा से पूछता है कि उन्हें उसके बारे में जानकारी किसने दी थी, जिसे सुनकर वो उसे मारने के लिए दौड़ी चली आई। रिमरू के मन में यूकी के लिए भी डाउट तो जरूर है, मगर हम जानते हैं कि इंटरनेशनल लफड़े सिर्फ डाउट करने से हल नहीं होते, हिनाटा कहती है कि वो कोई मर्चेंट था ईस्टर्न एम्पायर का। रिगर्ड भी कहता है कि जब उन्होंने क्लेमन के महल की तलाशी ली थी, तब उसमें कई सारे डॉक्यूमेंट्स थे जो इशारा करते हैं कि क्लेमन भी अपनी फौज के लिए सारे आर्मर्स और हथियार सहित और भी कई सारी चीज़ें ईस्टर्न एम्पायर से लेता था। बट वो कौन मर्चेंट था जिससे क्लेमन कांटेक्ट में रहता था, उसका किसी भी डॉक्यूमेंट में कोई ज़िक्र नहीं था। तो उनके पास ऐसा कुछ भी नहीं है जिससे कि वो लोग उस मर्चेंट का पता लगा सकें। अब हिनाटा के पास उस मर्चेंट का नाम तो ज़रूर है, मगर वो जानती है कि वो उसका असली नाम नहीं होगा। हिनाटा कहती है कि वो मर्चेंट दाहिम या डाहम के नाम से जाना जाता है, बट ये प्रॉब्ली उसका निकनेम होगा जिससे कि वो अपनी पहचान छिपा सके। दोस्तों, ये वही मर्चेंट है जिसने हिनाटा को रिमरू के बारे में भड़काया था, ये कहकर कि उसने शिजू को मार दिया है, और हिनाटा को ये भी कहा था कि इस वक्त वो इनग्रासिया में मौजूद है, जिससे हिनाटा को मौका मिला उस वक्त रिमरू का सामना करने का, ताकि वो शिजू के खून का बदला ले सके। दोस्तों, ये सुनकर रिमरू को गुस्सा आ जाता है, जिसकी वजह से रिमरू अनजाने में ही लॉर्ड्स एम्बिशन को लीक कर देता है, जिसे देखकर लेडी लुमिनस रिमरू को शांत करते हुए कहती है कि उसे यानी हिनाटा को डराना बंद करो, जिसके बाद रिमरू शांत होता है और लोगों से इसके लिए माफ़ी भी माँगता है। रिमरू कहता है कि हिनाटा का और फालमुत का हमला दोनों ही एक साथ हुआ, जिसका मतलब हम ये समझेंगे कि ये सारी चीज़ें काफ़ी पहले से ही तैयारी करके प्लान करी गई होंगी। लेडी लुमिनस पूछती है कि तुम्हें लगता है कि इन सब के पीछे क्लेमन का हाथ था? रिमरू वालपर्गिस का रेफरेंस देते हुए कहता है कि नहीं। जब क्लेमन से पूछा गया कि और कौन कौन शामिल था उसके साथ, तब उसने किसी का भी नाम देने से इनकार कर दिया था, जिससे एटलीस्ट हमें ये तो पता चल गया था कि वो अकेला नहीं था। तो ऐसा कौन है जिसकी रेपुटेशन को देखकर उसके द्वारा दी गई सारी जानकारी यानी गलत जानकारी को भी लोग सही मान लेते हैं। रिमरू सेवन लुमिनारीज का नाम लेता है, जिसे सुन लेडी लुमिनस अपनी जगह से उठ खड़ी होती है, क्योंकि उसे नहीं लगता कि लुमिनारीज इतना बड़ा खेल कर दे और उसे पता ही ना चलने दे। ये जानते हुए भी कि लुमिनारीज ने ही उनका ईस्टर्न एम्पायर से कांटेक्ट करवाया था, बट लुइस को भी लगता है कि लुमिनारीज का भी इसमें हाथ हो सकता है। उसे लगता है कि लुमिनारीज लेडी लुमिनस की अफेक्शन के भूखे थे, क्योंकि दोस्तों पहले लेडी लुमिनस सारे लुमिनारीज को वक्त वक्त पर उन्हें ब्लेसिंग्स दिया करती थी। वक्त वक्त से मेरा मतलब है कि हफ्ते में एक बार, मगर दोस्तों समय के साथ साथ वो वक्त भी बढ़ता चला गया और आखिर बार लेडी लुमिनस ने जब उन्हें ब्लेसिंग्स दी थी तो उस बात को भी अब सौ साल से भी ज़्यादा हो चुके हैं। अब क्योंकि वो लोग पहले इंसान हुआ करते थे और हम जानते हैं कि सौ साल किसी भी इंसान के लिए बहुत लंबा टाइम होता है, तो वो लोग इतने लंबे समय तक बिना ब्लेसिंग्स के रहे, जिससे वो लोग वक्त के साथ कमज़ोर होने लगे। और लुइस का मानना है कि ये जो सारा कुछ हुआ है वो भी हो सकता है कि लेडी लुमिनस का ध्यान खींचने के लिए हुआ हो। उन्होंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उन्हें लगा कि लेडी लुमिनस अब उन्हें भूल चुकी हैं और हिनाटा साकागुची उनकी नई फेवरेट है, जो सेवन लुमिनारियों से देखा नहीं गया। और उन्होंने ये सारा प्लॉट रचा ताकि वो हिनाटा को डीमन लॉर्ड रिमरू के साथ लड़वा कर उसे ठिकाने लगा सकें।
तो इस लड़ाई में या तो रिमरू जीतता या तो हिनाटा, दोनों ही सूरतों में लुमिनारिस का ही काम होना था। और ऐसी पॉसिबिलिटीज हैं कि क्लेमन ने ईस्टर्न मर्चेंट और लुमिनारियों का साथ मांगा ताकि किसी भी तरह से वो एक सच्चे डीमन लॉर्ड में विकसित हो जाए, जिसके बदले में उसे लुमिनारियों का काम करना था और वो था हिनाटा साकागुची को उनके रास्ते से हटाना। बट फॉर्चुनेटली ऐसा नहीं हुआ। क्लेमन मारा गया और रिमरू इस दुनिया का नया डीमन लॉर्ड बनकर उभरा, जिसकी वजह से लुमिनारिस का प्लान भी नाकाम हुआ और उन्होंने ये रास्ता अपनाया। बट फिर दोस्तों अचानक से रिमरू को याद आता है कि वो लोग सेवन लुमिनारिस कहलाते हैं, तो वो कुल मिलाकर सात लोग होने चाहिए। तो उसे लगता है कि अब भी एक लुमिनारी बच गया, बट तब हिनाटा रिमरू का डाउट क्लियर कर देती है, क्योंकि उसे कार्डिनल ने खुद कॉल करके उस आखिरी लुमिनारी के बारे में बता दिया था। पर दोस्तों फिर रिमरू वहाँ सबके सामने अपने ख्यालों का खुले दिल से इजहार करता है और कहता है कि मैं तो इन सब चीज़ों का जिम्मेदार यूकी को मानता था, बट ऐसा लग रहा है कि मैं खामखाई उस पर शक कर रहा था। मगर हिनाटा रिमरू की ये बात सुनकर उसे इतनी जल्दी अपने नतीजे पर पहुंचने के लिए मना करती है और कहती है कि हमें हर पॉसिबिलिटी पर गौर करना होगा, क्योंकि ईस्टर्न एम्पायर वाला वो मर्चेंट कौन है उसका पता अब तक नहीं चल पाया और तो और हम ये भी नहीं जानते कि रॉय वैलेंटाइन का कातिल कौन है, तो हम लुमिनारिस पर सिंपली सारा दोष नहीं डाल सकते और ना ही ये पक्के तौर पर कह सकते हैं कि मास्टरमाइंड अब मारा गया है। बट रिमरू को भी यहाँ समझ नहीं आ रहा है कि अब करना क्या है इस बारे में, क्योंकि उनमें से किसी के पास भी कोई क्लू नहीं है जिससे कि एटलीस्ट उस मास्टरमाइंड के बारे में पता चल सके। अब दोस्तों आखिरकार वो लोग आते हैं अपने मेन मुद्दे पर। हिनाटा यहाँ अज्यूम करती है कि टेम्पल्स ने अब तक जो कुछ भी हुआ है उसके लिए उनकी माफ़ी को स्वीकार कर लिया है, जिसके जवाब में रिमरू कहता है कि हाँ, हमारा देश अब से तुम्हारे साथ दोस्ताना संबंध स्थापित करना चाहता है और हम दोनों देशों के बीच चल रही प्रॉब्लम्स को ख़त्म करना चाहता है। और फिर दोस्तों लेडी लुमिनस फिर उठ खड़ी होती है और आगे आती है। वो कहती है कि इतने से काम नहीं बनेगा, हमारे साइड से टेम्पल्स को बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ा है, जिसके लिए हम किसी भी तरह की रेपरेशंस देने के लिए तैयार हैं। दोस्तों आपको नहीं समझ में आया तो मैं बता दूं कि लेडी लुमिनस उधार की ज़िंदगी पसंद नहीं करती है, बट हम जानते हैं कि रिमरू ऐसा स्लाइम नहीं है जो वक्त आने पर लेडी लुमिनस पर किया गया इस एहसान का फ़ायदा उठाने की कोशिश करे, और रिमरू भी ये बात जान चुका है। तो रिमरू कहता है कि ठीक है, तो फिर एक काम करो, बदले में आप लोग टेम्पस को फॉर्मरली रिकग्नाइज करो और हमारे साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन स्थापित करो, जिस पर लेडी लुमिनस भी राजी हो जाती हैं और कहती हैं कि आज से सौ सालों के लिए टेम्पेस्ट और रुबेरियस स्थायी रूप से एक दूसरे के डिप्लोमेटिक एलाइज होंगे और यही रुबेरियस का ऑफिशियल पश्चाताप होगा। मगर गार्ड इस बात से राजी नहीं था, क्योंकि उसका मानना है कि मॉन्स्टर्स को एक्सेप्ट करने से उनके अपने ही लोगों में लुमिनिज्म पर से भरोसा उठ जाएगा, जो वो लोग किसी भी कीमत पर अफोर्ड नहीं कर सकते। दोस्तों जब रुबेरियस की स्थापना हुई थी तब पर्टिकुलरली सिर्फ मॉन्स्टर्स के लिए इस रूल को बनाया गया था। वैसे तो यहाँ पर इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, बट हम यहाँ अज्यूम करेंगे कि इस रूल के मुताबिक रुबेरियस किसी भी सर्कमस्टेंसेस में मॉन्स्टर्स को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। बट फिर दोस्तों लेडी लुमिनस कहती है कि ये रूल उसने नहीं बल्कि उस वक्त के फाउंडर्स ने मिलकर बनाया था, दोस्तों, ये रूल उस वक्त उन आम लोगों की सुरक्षा के लिए था जो लुमिनस में भरोसा रखते हैं। हर वैम्पायर को ज़िंदा रहने के लिए इंसानी खून की ज़रूरत होती है और उस वक्त ऐसा कहा जाता था कि सुखी और खुश इंसान का खून ही उन वैम्पायर्स का पेट भर सकता था। और ये बात तब की है जब उनके वहाँ लुमिनिज्म जैसी कोई चीज़ नहीं थी। मॉन्स्टर्स के द्वारा किए गए फ्रीक्वेंट हमलों की वजह से वहाँ इंसान मुश्किल से ही सर्वाइव कर पा रहे थे, जिसकी वजह से वैम्पायर्स को भी उनके खून में मज़ा नहीं आ रहा था। और तब वो लोग उन सभी सर्वाइवर्स को लेकर एक ऐसी जगह चले गए जहाँ मॉन्स्टर्स के हमले कम होते थे। और दोस्तों, ये वही जगह है जहाँ आज रुबेरियस खड़ा है। आम लोगों की भलाई के लिए ही इन सारे नियमों को बनाया गया था ताकि वो लोग शांतिपूर्ण तरीके से अपना जीवन व्यतीत कर सकें और ऐसे ही लुमिनिज्म की स्थापना हुई। लोगों में लुमिनिज्म पर भरोसा बनाए रखने के लिए ही उन्होंने डीमन लॉर्ड वैलेंटाइन के रूमर्स का इस्तेमाल किया, क्योंकि वो जानते थे कि डरे हुए लोगों की आवाज़ सिर्फ़ उनका धर्म ही सुनेगा। और उन आम लोगों में समझ लो कि एक तरह की अश्योरिटी बनी रहती थी कि वो लोग अब जो कि लुमिनिज्म के भक्त हैं तो वो लोग मॉन्स्टर्स के हमलों से सुरक्षित रहेंगे। अगर सरल भाषा में समझाऊं तो वो लोग जहाँ रहते थे, वहाँ से कहीं दूर जाकर बस गए और लुमिनिज्म की स्थापना की। उन्होंने धर्म का इस्तेमाल किया ताकि उनके लोग सेफ़ रहें, एटलीस्ट उन्हें फीलिंग दे पाए कि वो लोग सेफ़ हैं। हालाँकि उसमें भी उन्हें कई सारी परेशानियाँ आई, बट आखिर में सब कुछ ठीक हो ही गया। फिर तब रिमरू पूछता है कि कहीं और जाने की ज़रूरत क्या थी, ये सब तो वो लोग वहीं रहकर भी कर सकते थे। जिसके जवाब में लेडी लुमिनस कहती है कि किसी मंदबुद्धि ड्रैगन ने उनका शहर बर्बाद कर दिया था, जिसकी वजह से उनके पास और कोई रास्ता नहीं बचा था। दोस्तों, ये सब सुनने के बाद भी गार्ड राजी नहीं था। वो कहता है कि हम लोगों की श्रद्धा और विश्वास को खोने का रिस्क नहीं ले सकते। हिनाटा उसे शांत करते हुए कहती है कि फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। डियाब्लो ने जो लुमिनारिस के साथ किया और उन्होंने जो किया वो कुछ ही दिनों में सबके सामने होगा, क्योंकि वहाँ फालमुद के राजा के साथ रिपोर्टर्स भी मौजूद थे। तो लाइकली वो लोग ये समझेंगे कि होली चर्च मॉन्स्टर से हार गए और उन्हें मजबूरी में ही मॉन्स्टर्स से हाथ मिलाना पड़ गया। बट रिमरू जानता है कि इससे तो लोगों में मॉन्स्टर्स के खिलाफ उनकी नफरत और बढ़ जाएगी, इसलिए रिमरू उन्हें एक सजेशन देता है। रिमरू कहता है कि हम एक काम करते हैं, हम लोगों से कहेंगे कि रिमरू और हिनाटा की आपस में फाइट होती है, बट उस फाइट के दौरान ही रिमरू और हिनाटा को लुमिनारीज की हरकतों का पता चलता है, जिससे उनकी फाइट ड्रॉ हो जाती है और उसके बाद वो दोनों मैच को भूल कर हँसी खुशी रहने लगता है। और अगर ये भी कम पड़ गया तो हम कह देंगे कि वो जो स्लाइम है, यानी हमारा प्रोटैगनिस्ट, वो भी दूसरी दुनिया से ठीक हिनाटा की तरह रीइंकार्नेट होकर आया है, जिससे कि वो लोग रिमरू को एक्सेप्ट भी कर लेंगे। और दोस्तों, ये बात सुनते ही वहाँ सभी लोग रिमरू पर चिल्लाने लगते हैं। गार्ड कहता है कि इससे हमारी प्रॉब्लम तो सॉल्व हो जाएगी, बट टेम्पल्स के लिए प्रॉब्लम्स और बढ़ जाएँगी। लोग डिमन लॉर्ड रिमरू को फिर एक बार और कम समझने की गलती कर बैठेंगे। और इसमें शियोन भी फ्रस्ट्रेटिंगली गार्ड का साथ देती है, क्योंकि वो भी नहीं चाहती कि लोग रिमरू को कोई ऐरा गैरा मामूली डिमन लॉर्ड समझे। बेनीमारू कहता है कि उसकी चिंता तुम्हें करने की ज़रूरत नहीं है, आज के समय में जो हमसे सीधी टक्कर ले सकता है तो वो सिर्फ इंग्रासिया है। और अब जो कि वेस्टर्न होली चर्च के साथ सौ सालों की ट्रीटी साइन हुई है, तो उनसे भी अब टेम्पल्स को कोई खतरा नहीं है। बट इसके बावजूद भी कोई अगर इतना बेवकूफ़ होगा जो हमला करेगा, उससे मैं खुद ही निपट लूंगा। और यही बात रिमरू भी हिनाटा को समझाने की कोशिश करता है, जिसमें हिनाटा भी राजी हो जाती है।
दोस्तों, रिमरू के साथ साथ मुझे भी लगता है कि सौ साल थोड़ा लिमिटेड टाइम है, बट रिमरू चाहता है कि हमें मिले इन सौ सालों का हम सदुपयोग करें। बट इसके बावजूद भी कहीं कहीं बीच में कोई प्रॉब्लम हो गई इन दोनों देशों के बीच में, तो सिंपली उसे बस वेल्डोरा को लेडी लुमिनस के हवाले कर देना है, जिसके बाद उसे लगता है कि एक बार फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारी ये वीडियो यहीं ख़त्म होती है। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने दो चैप्टर्स कवर किए हैं और इन दोनों चैप्टर्स में जो कुछ भी हुआ है उसे मैंने डिटेल में बताने की कोशिश की है। अगर आपको मेरी एफर्ट्स अच्छी लगी हैं तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। अगर वीडियो नहीं पसंद आए तो डिसलाइक कर देना यार, चलेगा। मैं मिलूंगा अब आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।
I play Ruby cause she hoeing. Mr. Brownie birds, I'm flowing. Giga drain, my money growing. Give me brain war total soaking. Squirtle squad, my boys in the ocean. Give me pussy and rubby with lotion. We evolved and it caused a commotion. Hit the plug with them hyper potions.
Some hyper potion. Yeah, yeah, yeah. Johnny Grove, I'll hit you with a leaf.